हेलो गाइस, आप सबका vievkavlley पे हार्दिक स्वागत है। गाइस, क्या आप अपने आप को सक्सेसफुल होने के लिए तैयार कर सकते हैं? ये एक जिम में एक्सरसाइज की तरह है। जैसे हम अपने मसल्स को ट्रेन करते हैं वैसे हम सफल होने के लिए भी तैयार हो सकते हैं। इस वीडियो में हम छह तरीके जानेंगे जो महान और सफल लोग रोज़ अपनी ज़िंदगी में करते हैं। पहला है बिल्ड ए स्ट्रॉन्ग mindset, यानी कि अपनी मानसिकता को और बेहतरीन बनाना। साइकोलॉजिस्ट और डॉक्टर्स के अनुसार इंसान के दो तरीके के mindset होते हैं। पहला फिक्स mindset और दूसरा ग्रोथ mindset. फिक्स mindset वाले लोग के अनुसार सक्सेस लक से आती है और ग्रोथ mindset वाले लोग के अनुसार success hard work, focus, planning से आती है। ग्रोथ mindset बनाने के लिए हमें तीन चीज़ करनी पड़ेगी। पहले खुद पे भरोसा कि हम जो भी काम करेंगे उसमें हमें ग्रोथ ज़रूर मिलेगी। दूसरा, नई स्किल सीखना ताकि जब भी चुनौतियों का सामना हो हम उसे आसानी से फेस करके उसका सॉल्यूशन ला सके। तीसरा, फेल होना एक जरिया है सीखने का, इसलिए हर फेलियर को लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के नज़र से देखनी चाहिए। दूसरा तरीका है positive self-talk, यानी कि सकारात्मक बातें करना खुद से। सक्सेसफुल लोग हमेशा अपने आप से सकारात्मक बातें ही करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जिस तरीके से एक माचिस की तीली लाखों पेड़ों को जला देती है, इसी प्रकार से एक नकारात्मक विचार या शक आपके हजारों सपनों को जला सकती है। इसलिए हमेशा सकारात्मक सोच रखिए। एक रिसर्च के अनुसार सकारात्मक सोच से आपकी उम्र बढ़ती है, डिप्रेशन कम होता है, स्ट्रेस कम होता है और आप फिजिकली और साइकोलॉजिकली अच्छा अनुभव करते हैं। पॉजिटिव सोचने की आदत एक रात में नहीं आएगी, पर आप इसे प्रैक्टिस करेंगे तो ये आदत बन जाएगी और तब आप हर सिचुएशन को बेहतर नज़रिए से देख पाएंगे। तीसरी चीज़ जो हमें सीखनी चाहिए वो है कि कैसे हम अपने negative thoughts को कंट्रोल करें। इसके लिए तीन स्टेप्स हैं। पहले आप अपने निगेटिव फीलिंग से अवेयर हो जाइए। जैसे कि अगर आप गुस्सा या चिढ़े हैं तो सबसे पहले एक्सेप्ट करिए कि आपका मूड अच्छा नहीं है। दूसरे स्टेप में सोचिए किस बात पर आपको ये इमोशन है, और फिर तीसरे स्टेप में अपने आप से ये सवाल पूछिए, अगर मैं अपनी सोच बदल दूं तो क्या मैं बेहतर फील करूंगा। और इस तरीके से आप अपने negative thoughts को कंट्रोल करना धीरे-धीरे सीख जाएंगे। सफल होने के लिए जो हमें चौथी चीज़ करनी चाहिए वो है कि surround yourself with positive people, यानी कि अपने आसपास लोगों के साथ, जिन लोगों के साथ आप समय व्यतीत कर रहे हैं वो सकारात्मक लोग हों। गाइस, सफल होने के लिए अच्छी सोच के साथ अच्छी संगत की भी बेहद ज़रूरत होती है। इसलिए हमें अपने अधिक समय ऐसे लोगों के साथ बिताना चाहिए जो खुद सक्सेसफुल हो, पैशनेट हो, मेहनत करने वाले हो, सोच अच्छी हो। इनकी संगत में आप खुद को बेहतर बनाने के लिए काम करने लगते हैं और जो आपको हमेशा मोटिवेट रखेगा सफल होने के लिए।
सफल होने की जो पांचवी strategy है, जिसमें आपको वास्तविक और ऐसे गोल्स रखने चाहिए जो आप हासिल कर सके वाकई में। गाइस, इसमें कोई गलत बात नहीं है कि आप अपना गोल काफ़ी बड़ा रखिए, पर जब आप अपना गोल ऐसा रखते हैं जो वाकई में आप हासिल कर सकते हैं, तो ऐसे छोटे-छोटे गोल्स आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। क्रिकेट में आउट होकर बैठ जाने से अच्छा है हम कुछ देर के लिए सिंगल्स ही लें और स्लो खेलें। गाइस, इसलिए आप छोटे-छोटे गोल्स बनाइए और उसे अचीव करने के लिए मेहनत कीजिए, जिससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप बड़े काम करने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। छठा तरीका है स्टे क्यूरियस। अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो हमेशा अपनी जिज्ञासा एक बच्चे की तरह रखिए जो नई चीज़ों को देखने और सीखने के लिए हमेशा उत्सुक रहता है। अगर आप लगातार सीख रहे हैं तो लगातार आप आगे बढ़ते रहेंगे। अंत में यही कहूँगा कि सफलता कोई दुर्घटना नहीं है, ये कड़ी मेहनत, दृढ़ता, सीखने की जिज्ञासा, अध्ययन, बलिदान और सबसे ज़्यादा आप जो भी काम कर रहे हो उसके प्रति आपका प्यार और सोच है जो आपको हमेशा एनर्जी देती है और वही आपको सक्सेसफुल भी बनाती है। गाइस, आप सभी का हमारा साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.